हेलो एवरीबॉडी, सभी साथियों को राम राम, नमस्ते, हाय हेलो, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी ठीक ठाक होंगे, तंदुरुस्त होंगे और आप अपने परिवार के साथ सेफ होंगे। दोस्तों, सीईटी का एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, गैजेट नोटिफिकेशन है ये, ठीक है, और गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा की तरफ से जारी किया गया है। इसमें क्या बताया गया है कि हर साल एक जो परीक्षा है वो आयोजित करवाई जाएगी, सामान्य पात्रता परीक्षा, और HSSC के पास इसकी सारी अथॉरिटी है वो रहेगी। HSSC इसको चाहे जैसे उस तरीके से कंडक्ट करा सकता है। HSSC चाहे उस हिसाब से इसमें प्रश्न डाले जाएंगे, उस हिसाब से एक प्रश्न एक प्रश्न की वैल्यू डाली जाएगी और क्या अवधि रहेगी, सारी चीज़ों की जो स्वतंत्रता है वो आयोग के पास रहेगी। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों सामान्य पात्रता परीक्षा जो रहेगी, जो एग्ज़ाम होगा वो पचानवे प्रतिशत उसके वेटेज रहेगी और जो सामाजिक आर्थिक मानदंड और अनुभव के जो अंक मिलते हैं उसकी पाँच प्रतिशत क्या रहेगी, यहाँ पे वेटेज रहेगी। टोटल सौ प्रतिशत का क्या रहेगा एग्ज़ाम प्रोसेस रहेगा आपका सीईटी का। यहाँ पे सीईटी का इन्होंने सिलेबस भी दिया है कुछ हद तक आप सभी के बाद, जैसे HSSC अपने एग्ज़ाम में मजाक करता है वैसे ही यहाँ पे भी आपके लिए एक मजाक सा कर दिया गया है। यहाँ पे देखिए बताया गया है एग्ज़ाम ऑफलाइन ऑनलाइन किसी भी तरीके से लिया जा सकता है और इसमें दो भागों में विभाजित किया जाए सिलेबस को, सामान्य ज्ञान, विवेक बुद्धि, गणित, विज्ञान, कंप्यूटर ज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, ठीक है, और विषय संबंधित पचहत्तर प्रतिशत अधिमान, साथ में पच्चीस प्रतिशत हरियाणा जीके रहेगी। तो इतनी बातों में क्या कर दिया, सिलेबस को डिफाइन कर दिया है। अब ये किस हद तक किस तरीके से डिफाइन किया गया है ये आप समझते हैं भाई, ये आ, कुछ भी नहीं है। और जैसे आ, अभी तक HSSC भर्तियों में नॉर्मल भर्ती में आपके दस प्रति दस नंबर मिलते थे और हरियाणा पुलिस की भर्ती में एक्स्ट्रा सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया के बीस नंबर मिलते थे। अब यहाँ पे केवल पाँच प्रतिशत ही क्या रहेगी, पाँच प्रतिशत ही रहेगी वेटेज सोशल इकोनॉमिक क्राइटेरिया की। ठीक है, पहले ऑप्शन तो वही है, परिवार में नौकरी ना हो। यहाँ पे अब परिवार की जो आय है उसकी कंडीशन दे दी है। ये फ़ायदा केवल उसी को मिल सकता है जिसकी एक वर्ष की आय एक लाख अस्सी हज़ार रुपये से कम हो। साथ ही इन्होंने जो इनकम है वो परिवार पहचान पहचान पत्र से देखी जाएगी कि कितनी है। साथ में इन्होंने यहाँ पे एक अच्छा काम कर दिया है कि परिवार की भाषा क्या है वो इन्होंने क्लियरली यहाँ पे बता दिया है। यदि हम पुरुष उम्मीदवार की बात करें तो खुद हो गया, उसका माता पिता हो गया, उसकी पत्नी हो गई, उसका भाई है, यदि अविवाहित है तो उसका भाई काउंट किया जाएगा, यदि भाई विवाहित है तो काउंट नहीं किया जाएगा, उसके पुत्र हैं, ये पुरुष उम्मीदवार के लिए काउंट किए जाएंगे। यदि महिला है और वह अविवाहित है तो उसके लिए उसके माता पिता और वो खुद और उसका भाई काउंट किया जाएगा। और विवाहित है महिला तो आवेदक खुद हो गया, उसका पति हो गया, उसका ससुर हो गया, उसकी सास हो गई। अविवाहित देवर है तो वो भी गिना जाएगा और जेठ है वो भी गिना जाएगा यदि अविवाहित है तो, और उसके पुत्र गिने जाएंगे। यदि तलाकशुदा महिला है तो उसका जो रियल फैमिली है वो यहाँ पे काउंट की जाएगी, बर्थ करने वाली, ठीक है। इस बार इन्होंने क्लैरिफिकेशन दे दिया है, यहाँ पे भाई को भी ऐड कर दिया गया है और देवर जेठ को भी ऐड कर दिया गया है, ये भी चीज़ आप यहाँ पे देखने वाली है। उसके बाद विधवा है तो आपको पाँच प्रतिशत मिल सकते हैं, या आप फादरलेस हैं, आपके पिता की एक्सपायर डेथ हो रखी है बयालीस साल पूरा करने से पहले, या आपकी उम्र पंद्रह साल से पूरा होने से पहले, तो भी क्या है आपको पाँच नंबर दिए जाते हैं। और एक्सपीरियंस के भी आप नंबर ले सकते हो, और यदि विमुक्त जाति है तो भी आपको पाँच प्रतिशत नंबर मिलते हैं। टोटल ऑल ओवर मिला के आप पाँच प्रतिशत नंबर ही ले सकते हो दोस्तों, ठीक है। पाँच प्रतिशत से ज़्यादा नहीं ले सकते, किसी एक पॉइंट के ही आप ये नंबर ले सकते हैं, ठीक है। और बस और तो कुछ नहीं है, यही चीज़ें थी इसके अंदर। यहाँ पे इन्होंने एक चीज़ और लिख दी है क्लियरली, यदि कोई कैंडिडेट एक बार लग जाता है और वो रिज़ाइन दे देता है तो जो सोशो इकोनॉमिक क्राइटेरिया के नंबर है वो यहाँ पे उसको नहीं मिलेंगे। नो जॉब के जो होते हैं वो चीज़ उसको दोबारा नहीं मिलेगी या उसके परिवार को नहीं मिलेगी।